जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मुक्तक सिंह राठौड़ और स्वागत करता हूं आपका उस सेशन में जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कम्युनिकेशन स्किल का एसएसबी के अंदर क्या रोल होता है और क्यों वो इंपॉर्टेंस रखता है और कहां-कहां इंपॉर्टेंस रखता है। दोस्तों, इससे पहले कि मैं आपको ये बताऊं कि एसएसबी के अंदर कम्युनिकेशन स्किल का क्या इंपॉर्टेंस है और कहां-कहां पे ये कम्युनिकेशन स्किल का परफॉर्मेंस आपको देना पड़ता है एसएसबी के अंदर, उससे पहले एक बार ये बात जानने की कोशिश करते हैं कि आखिरकार एसएसबी में कम्युनिकेशन स्किल का इंपॉर्टेंस है ही क्यों, कहां-कहां है वो तो बात छोड़िए, क्यों है इंपॉर्टेंस। और जैसे ही हम इस बात को जानने के लिए आगे बढ़ेंगे कि एसएसबी में कम्युनिकेशन स्किल का इंपॉर्टेंस क्यों है, तो बात समझना पड़ेगी हमको कि एक्चुअली एसएसबी में कम्युनिकेशन स्किल का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। अब आप बोलोगे सर ये क्या बोल रहे हो, एसएसबी के अंदर कम्युनिकेशन स्किल का इंपॉर्टेंस नहीं है? हाँ नहीं है। कम्युनिकेशन स्किल का इंपॉर्टेंस आर्म्ड फोर्सेस में है, और क्योंकि आर्म्ड फोर्सेस के अंदर कम्युनिकेशन स्किल का इंपॉर्टेंस है तो एसएसबी का काम तो सिर्फ चेक करना है, टेस्ट करना है कि आपके अंदर वो कम्युनिकेशन स्किल है या नहीं है, जो कि आर्म्ड फोर्सेस में काम करते वक्त आपको लगेगी। तो एसएसबी के अंदर कम्युनिकेशन स्किल का इंपॉर्टेंस नहीं है। पहली बात तो आप ये समझ लो, कम्युनिकेशन स्किल का इंपॉर्टेंस है आर्म्ड फोर्सेस के अंदर। तो पहली चीज मैं अपने स्टूडेंट्स को ये बताना चाहता हूं कि आप अपने कम्युनिकेशन स्किल को इसीलिए इंप्रूव मत करो कि कोई एसएसबी का टेस्ट आपको देना है और उस एसएसबी के टेस्ट में आपको पास होना है या रेकमेंड होना है। अपने अंदर अगर आपको कम्युनिकेशन स्किल डेवलप करना है तो इसीलिए करो ताकि आप जिस दिन आर्म्ड फोर्सेस के अंदर एक ऑफिसर बनो तो एक अच्छे ऑफिसर बनो। आपके जवान जो आपके अंडर में सर्व करें, आपके ऊपर गर्व करें, आपके ऊपर भरोसा करें, आपकी बातों को ठीक से समझें। हो सकता है, पॉसिबल है, नैरो चांसेस है कि शायद आपका कम्युनिकेशन उतना अच्छा ना हो, पर शायद दूसरे कुछ और गुण हो या किसी तरह उस दिन आप अच्छा परफॉर्मेंस कर लो और एसएसबी रेकमेंड हो जाओ, अच्छे कम्युनिकेशन नहीं होने के बावजूद भी। लेकिन दोस्तों फिर सोचो कि जब आप ऑफिसर बनोगे आर्म्ड फोर्सेस में एक बुरे कम्युनिकेशन के साथ में, तो फिर उसके बाद की लाइफ अच्छी नहीं होगी। उसके बाद बहुत सारे फेलियर्स आपके सामने आएंगे और आर्म्ड फोर्सेस में फेलियर्स कॉफिन्स में आते हैं। तो इसीलिए मैं ये कहना चाहता हूं आपको कि अगर आपने आर्म्ड फोर्सेस ज्वाइन करने का सपना देखा है तो उस सपने के प्रति ईमानदार रहो और अपने अंदर जो भी गुण आप विकसित करते हो, चाहे वो कम्युनिकेशन स्किल का हो या कोई और गुण हो, वो इसीलिए विकसित करो कि आप अपने देश की सेवा करना चाहते हो उस गुण के द्वारा, ना कि उस गुण को इसीलिए विकसित करो क्योंकि आप कोई एग्जाम निकालना चाहते हो। तो अपना लक्ष्य ऊंचा रखो, सबसे पहली चीज तो ये। और यही मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि एसएसबी में कम्युनिकेशन स्किल का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, वो तो सिर्फ वही चेक कर रहे हैं जिसका इंपॉर्टेंस आर्म्ड फोर्सेस में है।
आर्म्ड फोर्सेस में कम्युनिकेशन स्किल का इंपॉर्टेंस क्यों है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। और जैसा कि इस वीडियो का टाइटल देख के आप आए थे कि एसएसबी में कम्युनिकेशन स्किल का क्या इंपॉर्टेंस है, कहाँ कहाँ पे उसको प्रदर्शित करना पड़ता है आपको, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। लेकिन उससे पहले एक बार मैं आपको बता देता हूं कि कम्युनिकेशन स्किल आखिर होता क्या है, what is communication skill. देखिए, कम्युनिकेशन जब भी दो लोगों के या दो से ज्यादा लोगों के बीच में विचारों का, थॉट्स का आदान प्रदान होता है तो उसको हम कम्युनिकेशन बोलते हैं। Simple as that. तो जब भी कोई इंसान अपनी बात को इफेक्टिवली सामने वाले के सामने रखता है, जब भी कोई इंसान, एक इंडिविजुअल अपनी बात को दूसरे इंडिविजुअल या बहुत सारे इंडिविजुअल्स के सामने रखता है, उस तरह से कि उस एक इंडिविजुअल को या उन सारे इंडिविजुअल्स को वो बात पूरी तरह से समझ में आती है, इसी को कम्युनिकेशन स्किल बोलते हैं। आपके मन में कोई बात थी और जिस भावना के साथ वो बात आपके मन में थी उसी भावना के साथ आपने उस बात को सभी लोगों को समझा दिया, यही कम्युनिकेशन है। कम्युनिकेशन स्किल कोई रॉकेट साइंस नहीं है। जितने भी हमारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो सिलेक्ट हो गए, एसएसबी में रेकमेंड हो गए, जब मैं उनको देखता हूं और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स को देखता हूं जो रेकमेंड नहीं हो पाए या जो सिलेक्ट नहीं हो पाए, तो मुझे उनके कम्युनिकेशन में कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं दिखता है। हाँ, ऑड वंस होते हैं कि कोई ऐसा सिलेक्टेड पर्सन होता है जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कम्युनिकेशन स्किल का मालिक होता है, या ऑड वन कोई ऐसा अनसिलेक्टेड स्टूडेंट होता है जिसकी कम्युनिकेशन स्किल बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी। लेकिन फिर भी ऑन एन एवरेज सिलेक्ट होने वाले या डीसेलेक्ट होने वाले स्टूडेंट्स के कम्युनिकेशन में बहुत बड़ा गैप नहीं होता। जो गैप होता है वो गैप ज़्यादातर कॉन्फिडेंस में होता है, और दूसरा कि अपनी बात को कितने कम वर्ड्स में वो समझा सकते उसमें होता है। ये दो इंपॉर्टेंट बातें होती है। तो कम्युनिकेशन स्किल वो चीज होती है जब आप अपनी बात को कम से कम वर्ड्स में ज्यादा से ज्यादा अच्छे तरीके से लोगों को समझा सकते हो। अब कम्युनिकेशन स्किल के बारे में थोड़ा और जाने तो दो बातें और पता चलती कम्युनिकेशन स्किल के बारे में जो आपको पता होनी चाहिए, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूं। वैसे आज के इस वीडियो में मैं आपको लेक्चर ही दूंगा, मैं आपको कुछ भी नोट नहीं करवाऊंगा, क्योंकि मैं आज आपको सिर्फ कुछ बातें बताना और समझाना चाहता हूं। आने वाले लेक्चर्स में मैं आपको यह भी बताऊंगा कि आपको कम्युनिकेशन स्किल्स को इंप्रूव करने के लिए किस तरह की प्रैक्टिसेस करनी होगी, लेकिन वो सब कुछ मैं आज नहीं बताऊंगा क्योंकि आज मैं सिर्फ इंट्रोडक्शन दे रहा हूं। तो आज सिर्फ इस लेक्चर को आप देखिए, सुनिए और बात को समझिए।
तो अब कम्युनिकेशन स्किल क्या होता है, ये बा-, ये बात आपको पता चल गई। अब कम्युनिकेशन स्किल दो तरह का होता है। अब ये दो तरह का कम्युनिकेशन स्किल जो होता है इसको कहते हैं वर्बल और नॉन वर्बल। आपने भी स्कूल्स में पढ़ा होगा, कोई ना कोई सब्जेक्ट होता है कम्युनिकेशन स्किल कहीं ना कहीं किसी न किसी स्टैंडर्ड में, जिसमें स्टूडेंट्स पढ़ते हैं उसको, उस समय उसका इंपॉर्टेंस नहीं समझते, फिर पता चलता है कि ऐसी चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट थी। हालाँकि एसएसबी के अंदर आपको कोई ये सवाल नहीं पूछने वाला कि कम्युनिकेशन स्किल की डेफिनेशन बताइए या कम्युनिकेशन स्किल कितने पार्ट्स में डिवाइडेड होता है ये बताइए, लेकिन क्योंकि मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, कम्युनिकेशन स्किल के बारे में पहली बार बात कर रहा हूँ, तो मेरा फर्ज बनता है कि मैं बेसिक आइडिया दे दूँ आपको कम्युनिकेशन स्किल का। तो कम्युनिकेशन स्किल्स दो पार्ट्स में डिवाइडेड होती है। एक होती है वर्बल जो मौखिक होती है, और दूसरी होती है नॉन वर्बल जो सांकेतिक होती है। तो एक तो मौखिक होती है, वर्बल कम्युनिकेशन होती है, जिसमें जैसे मैं बात कर रहा हूं आपसे, या आप मुझसे जब मिलोगे तो आप मुझसे बात करोगे, तो आप अपनी बातों को किस तरह से रखते हो, कैसे शब्दों का चुनाव करते हो, किस तरह से अपने वॉइस का मॉड्यूलेशन करते हो। वॉइस का मॉड्यूलेशन का मतलब ये होता है कि जिस तरह की आप बात कर रहे हो उस तरह के भावों को लाकर बात की जाए। जैसे मैंने अभी लास्ट लाइन बोली कि उस तरह के भावों को लाके बात की जाए, क्यों? क्योंकि मैं भाव के ऊपर एम्फसाइज कर रहा था, तो मैंने उसके ऊपर जोर देके बोला, तो इसको बोलते हैं वॉइस मॉड्यूलेशन। तो किस तरह के वॉइस मॉड्यूलेशन को आप यूज कर रहे हो, किस तरह की वोकैबुलरी आप यूज कर रहे हो, जो बात आप बोल रहे हो जिस भी लैंग्वेज में, क्या ग्रामेटिकली सही बोल रहे हो, ये सारा पार्ट जो आता है आपका वर्बल कम्युनिकेशन का आता है। वहीं जो सांकेतिक या नॉन वर्बल कम्युनिकेशन होता है उसमें आती है आपकी बॉडी लैंग्वेज। जब आप बात कर रहे हो, देखो हम इंसान जब किसी के साथ कम्युनिकेट करते हैं तो हम जड़वत होके कम्युनिकेट नहीं करते, हम स्टैटिक होके कम्युनिकेट नहीं करते। हमारी बॉडी का मूवमेंट होता है, हमारे हाथों का मूवमेंट होता है, हमारी आईज ब्लिंक होती है, आ, हमारे फेस का मूवमेंट होता है, कभी दाएँ की तरफ, कभी बाएँ की तरफ, कभी आगे की तरफ, कभी पीछे की तरफ, और ये सब कुछ जो है एक कोऑर्डिनेशन में चलता है। तो ये होती है हमारी बॉडी लैंग्वेज। तो ये बॉडी लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट होती। कई बार कहते हैं ना कि body language speaks more than what you speak from your mouth. क्या आप अपने मुँह से जितना ज्यादा बोलते हो उससे कहीं ज्यादा और कहीं सच्ची आपकी बॉडी लैंग्वेज होती है, है ना। जैसे आपको बहुत डर लग रहा है, लेकिन आप सबको ये कह रहे हो कि मुझे डर नहीं लग रहा, पर आपकी बॉडी लैंग्वेज बता रही है कि आपको बहुत डर लग रहा है। तो सच क्या है? बॉडी लैंग्वेज है। आपकी बातें झूठ हो सकती लेकिन बॉडी लैंग्वेज झूठ नहीं हो सकती। इसीलिए बॉडी लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है कम्युनिकेशन स्किल का when it comes to SSB. तो ये तो रही बात कम्युनिकेशन की। कम्युनिकेशन स्किल क्या होता है? अपनी बात को इफेक्टिवली सामने वाले के सामने रखना ताकि उस बात के मीनिंग को पूरी तरह से समझ जाए और उस मीनिंग के पीछे की फीलिंग को भी पूरी तरह समझ जाए। और दूसरा जो मैंने आपको बताया कि ये कम्युनिकेशन स्किल कितने पार्ट्स में डिवाइडेड होता है।
एक वर्बल जो आप बोलते हो उसमें क्या-क्या एस्पेक्ट्स हैं। एक एस्पेक्ट उसके अंदर है वोकैबुलरी, दूसरा एस्पेक्ट है उसके अंदर स्ट्रक्चर ऑफ द सेंटेंस या सेंटेंस फ्रेमिंग, और तीसरा एस्पेक्ट उसके अंदर आता है वॉइस मॉड्यूलेशन। और फिर जो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन होता है, जो सांकेतिक होता है, उसमें मैंने क्या बताया था, याद रखिएगा, आपकी बॉडी लैंग्वेज, प्राइमरीली आपकी बॉडी लैंग्वेज, जिसमें आपका आई कांटेक्ट भी शामिल है, आपके हाथों के मूवमेंट और जेस्चर्स भी शामिल है, और आपकी बॉडी का पोस्चर भी उसके अंदर शामिल है। तो ये सारी चीजें मिलकर किसी कम्युनिकेशन को अच्छा या बुरा भी बना सकती है। तो यही वो एस्पेक्ट्स हैं जिसके ऊपर आपको वर्क करना है, और इन्हीं एस्पेक्ट्स के ऊपर वर्क करने के बाद में आपका कम्युनिकेशन स्किल इंप्रूव होगा। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसको इंप्रूव कैसे करना, बेहतर कैसे बनाना, इसके बारे में मैं आने वाले लेक्चर्स में वीडियो बना के आपको दिखाऊँगा, आपको बताऊँगा, आपको उनके ऊपर प्रैक्टिस करनी है। थोड़ा बहुत आज भी बता दूँगा, लेकिन डिटेल से बाद में बताऊँगा। बट जैसे कि आज की वीडियो का टाइटल था, जिसको देख के आप यहाँ पे आए हो कि एसएसबी के अंदर कम्युनिकेशन स्किल का क्या इंपॉर्टेंस होता है, तो उसके बारे में बात कर लेते हैं। अब एक बात तो मैंने आपको बता दी जो आपको याद रखना है कि एसएसबी के लिए कम्युनिकेशन स्किल्स नहीं है, कम्युनिकेशन स्किल्स आर्म्ड फोर्सेस में काम करने के लिए, क्योंकि जब आप आर्म्ड फोर्सेस के अंदर काम करते हो तो वहाँ पे आपकी कम्युनिकेशन स्किल की जरूरत कदम कदम पे होती। सबसे पहली जरूरत होती कम्युनिकेशन स्किल की, क्योंकि आप एनडीए या सीडीएस जैसी एग्जाम्स के थ्रू आर्म्ड फोर्सेस में एंटर करना चाह रहे हो, जो ऑफिसर एंट्रीज होती, ट्रेनिंग होने के बाद में आप अफसर बनोगे। तो जब आप अफसर बनोगे तो सबसे पहली रिक्वायरमेंट आपको कम्युनिकेशन स्किल की ये होने वाली है कि आपको अपने जवानों को, अपने ट्रूप्स को कमांड करना पड़ेगा, अपने ट्रूप्स को ऑर्डर्स देने पड़ेंगे। तो यहाँ पे अगर आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स कमजोर है, आपकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी नहीं है, इफेक्टिव नहीं है, तो उससे बहुत बुरा इंप्रेशन पड़ेगा। बात सिर्फ बुरे इंप्रेशन की नहीं है, यहाँ पे जरूरत की बात है कि अगर मैं एक ऑफिसर हूँ, आप मेरे मेन हो, जवान हो, और अगर मैं आपको ठीक से कमांड नहीं कर पा रहा हूँ, आपको ठीक से इंस्ट्रक्शंस नहीं दे पा रहा हूँ प्रभावी तरीके से, तो आप मेरी बात ही नहीं समझ पाओगे। और अगर आप मेरी बात समझ नहीं पाओगे तो जो मैंने कहा है उसको पूरा कैसे कर पाओगे? और अगर मेरे कहे हुए को आप पूरा नहीं कर पाओगे तो टास्क पूरा नहीं होगा, टास्क पूरा नहीं होगा तो फेलियर्स मिलेंगे। तो उन फेलियर्स को अवॉइड करने के लिए एक ऑफिसर का कम्युनिकेशन बहुत अच्छा होना चाहिए, तभी वो एक अच्छा ऑफिसर बन सकता है, तभी वो अपने जवानों को ठीक से कमांड कर सकता है। दूसरा, आर्म्ड फोर्सेस के अंदर एक ऐसा सिस्टम चलता है कि ऑफिसर्स लगातार अपने आप को अपग्रेड करते रहते हैं। ऑफिसर्स लगातार अपने आप को क्या करते रहते हैं? अपग्रेड करते रहते हैं। वो कुछ ना कुछ पढ़ते रहते हैं, कोई नया कोर्स करते रहते हैं, जिससे कि वो अपने ऑर्गेनाइजेशन के लिए एक वैल्यूएबल एसेट बने रहे और बदलते वक्त के साथ में बदलते रहें, अपने काम को ठीक से अंजाम देने के लिए, अपने टास्क को ठीक से पूरा करने के लिए या आने वाली चुनौतियों का ठीक से सामना करने के लिए। तो ये जो अपग्रेडेशन होता है, कोई ऑफिसर जब नए नए कोर्स करते हैं या अपग्रेड करते हैं अपने आप को, तो उस प्रोसेस में कम्युनिकेशन का बहुत इंपॉर्टेंस होता है, क्योंकि उनको पढ़ाई करनी पड़ती है। अब कम्युनिकेशन में अगर वो अच्छे हैं तो पढ़ाई से संबंधित कोई भी वो काम करेंगे तो उस काम को भी वो बेहतर तरीके से अंजाम दे पाएँगे। नंबर तीन, आर्म्ड फोर्सेस के अंदर हम देखते हैं, आप भी करंट अफेयर्स के अंदर इस बात को पढ़ते होंगे कि जॉइंट एक्सरसाइजेस बहुत ज्यादा होती। कभी जापान के साथ हो रही, कभी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के साथ हो रही, कभी सऊदी अरेबिया के साथ हो रही, कभी श्रीलंका के साथ हो रही। बहुत सारे हमारे ऐसे फ्रेंडली कंट्रीज हैं, फ्रेंडली एलाइज हैं, जिनके साथ हम लगातार मिलिट्री ट्रेनिंग करते रहते हैं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि पूरी दुनिया के अंदर किस तरह के डेवलपमेंट्स हो रहे हैं, कौन-कौन सी आर्म्ड फोर्सेस किस-किस तरह के इनोवेशंस कर रही है, ये हमें सीखना चाहिए। कोई ना कोई, हर आर्मी कुछ ना कुछ, हर आर्मी, हर नेवी, हर एयरफोर्स कुछ ना कुछ ऐसा कर रही है जिससे हम सीख सकते हैं। और इसीलिए उनके साथ जॉइंट एक्सरसाइजेज होती है कि हमारी तरह के विचारधारा वाले लोग कभी हमको मिलके साथ में किसी कॉमन एनिमी के अगेंस्ट लड़ना पड़ा तो हमारे बीच में कोऑर्डिनेशन अच्छा होना चाहिए। और इस कोऑर्डिनेशन को अच्छा बनाने के लिए ये जरूरी होता है कि आप उनके साथ प्रैक्टिसेस करते रहो, उनके साथ प्रैक्टिस सेशंस करते रहो। अब यहाँ पे कम्युनिकेशन स्किल का बहुत इंपॉर्टेंस हो जाता है, क्योंकि जब आप किसी फॉरेन नेशनल के साथ में इंटरेक्ट करते हो तो मीडियम ऑफ लैंग्वेज आपकी इंग्लिश होती है। अगर जापानीज आर्मी के साथ में आप ट्रेनिंग कर रहे हो या जापानीज नेवी के साथ में आप ट्रेनिंग कर रहे हो, तो ऑब्वियसली आप जापानीज नहीं सीख सकते इतने कम वक्त में, वो हिंदी नहीं सीख सकते इतने कम वक्त में। तो इंग्लिश ही एक ऐसी लैंग्वेज होती है जो दोनों थोड़ी-थोड़ी जानते हैं, और इंडियन आर्म्ड फोर्सेस वाले तो बहुत अच्छे से इंग्लिश जानते, समझते हैं, बोलते हैं। तो वो एक मीडियम बन जाता है कम्युनिकेशन का। तो इसीलिए इंग्लिश का भी इंपॉर्टेंस है। हालाँकि ये वीडियो मैं ये नहीं बनाने के लिए, ये बताने के लिए नहीं बना रहा हूँ कि इंग्लिश का क्या इंपॉर्टेंस है, वो एक अलग एस्पेक्ट है अपने आप में, बट मैंने यहाँ पे समझा दिया कि क्यों इंपॉर्टेंट है वो। तो एक तो ये इंपॉर्टेंस है कि हम दूसरे कंट्रीज के साथ में जब मिलिट्री एक्सरसाइजेस करते हैं तो कोऑर्डिनेशन उनके साथ हमारा अच्छा होना चाहिए, और कोऑर्डिनेशन अच्छा होने के लिए सबसे पहली चीज होती है कम्युनिकेशन।
तो अगर मेरा या आपका कम्युनिकेशन एक ऑफिसर के तौर पे अच्छा है तो आप किसी दूसरे देश की सेना के साथ बेहतर और जल्दी समन्वय स्थापित कर पाओगे, कोऑर्डिनेशन सेटअप कर पाओगे, वो एक्सरसाइज अच्छे से होगी। जो सीखने के लिए आप गए थे वो आप सीख पाओगे, जो सिखाने के लिए आप गए थे वो आप सिखा पाओगे, आपका टास्क पूरा हो जाएगा। और अगला पॉइंट ये है कि बात सिर्फ दूसरे देशों के साथ मिलिट्री एक्सरसाइज की नहीं है, बात यहाँ पे ये भी है कि जब अपनी ही आर्मी के साथ, अपने ही जवानों के साथ, अपने ही साथियों के साथ में कोई मिलिट्री एक्सरसाइज करते हैं तो वहाँ पे भी कम्युनिकेशन का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता है। एक ऑफिसर अगर अच्छे से कमांड करता है तो सिर्फ बात इतनी नहीं है कि लड़ाई से पहले उसने प्लान को समझाया, ये तो है इंपॉर्टेंस कि अगर किसी ऑफिसर का कम्युनिकेशन अच्छा नहीं है तो वो कोई प्लान समझा रहा होगा अपने जवानों को लड़ाई पे जाने से पहले, तो वो ठीक से नहीं समझा पाएगा, तो वो बात समझ में नहीं आएगी उनको, जो मैंने आपको पहले बताया। लेकिन यहाँ पे कम्युनिकेशन का एक और इंपॉर्टेंस ये भी होता है कि वो अपने जवानों को मोटिवेट करे। कम्युनिकेशन स्किल अगर आपका अच्छा होता है तो आप किसी इंसान को, जो इंसान डरा हुआ है या जिसमें आत्मविश्वास की कमी है, अपने कम्युनिकेशन के द्वारा उसको चार्ज्ड अप कर सकते हो, उसको जोश में लेके आ सकते हो, उसके अंदर पॉजिटिविटी भर सकते हो। कम्युनिकेशन के अंदर वो जादू होता है। साउंड के अंदर अपने आप में एक मैजिक तो होता ही है, और अगर वो साउंड जो आपके कानों में आ रही है बहुत प्रभावी तरीके से आती है, वोकैबुलरी बहुत अच्छी होती है, सेंटेंस फ्रेमिंग बहुत अच्छा होता है, वॉइस मॉड्यूलेशन बहुत अच्छा होता है, और जिसको हम कहते हैं बॉडी लैंग्वेज बहुत अच्छी होती है, तो देखने सुनने वाला मंत्रमुग्ध हो जाता है। और वो मंत्रमुग्ध होकर आपकी कही हुई बातों को अक्षरशः फॉलो करता है, वर्ड टू वर्ड फॉलो करता है। यही तो चाहिए एक आर्म्ड फोर्सेस के ऑफिसर से, और इसीलिए आर्म्ड फोर्सेस के ऑफिसर की कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी होनी चाहिए। तो ये सारे प्रमुख कारण है कि युद्ध भूमि के अंदर कम्युनिकेशन स्किल मृत्यु और जीवन के बीच में डिफरेंस क्रिएट कर सकता है। हार और जीत तो फिर भी छोटी चीज है, मृत्यु और जीवन के बीच में कम्युनिकेशन स्किल डिफरेंस क्रिएट कर सकता है युद्ध के अंदर। एक अधिकारी जिसके उच्चारण सही हो, जिसका प्रोनाउंसिएशन सही हो, वो एक शब्द को सही तरीके से बोलेगा, और जब वो एक शब्द को सही तरीके से बोलेगा तो उसका सही मैसेज अपने जवानों को पास होगा। लेकिन अगर वो किसी शब्द का उच्चारण गलत तरीके से कर देता है तो उसके जवानों को जो मैसेज मिलेगा वो उसका अर्थ कुछ और निकल सकते हैं, और अगर उन्होंने कुछ और अर्थ निकाल के कोई और प्लान कर दिया, कोई और एक्शन कर दिया, तो उनकी हार जीत जीवन मृत्यु के बीच में डिफरेंस बन सकता है।
समझ रहे हो आप बात को कि क्यों इंपॉर्टेंस है? और देखो, युद्ध भूमि ऐसी जगह होती है where there is no margin for error. वहाँ पे आप किसी तरह की कोई गलती नहीं कर सकते। अगर आपने वहाँ पे कोई तरह की गलती करी तो मैंने कहा ना कि आर्म्ड फोर्सेस की गलतियाँ जो होती है ताबूतों में पैक होके आती, कोई अपना जीवन खो देता है। किसी और वॉक ऑफ लाइफ के अंदर शायद पुलिस फोर्सेस या पैरामिलिट्री फोर्सेस को हम छोड़ दें तो बाकी वॉक्स ऑफ लाइफ के अंदर ऐसा नहीं होता। आप गलती करते हो और उसको सुधारने के लिए आपको एक मौका और मिल जाता है, लेकिन आर्म्ड फोर्सेस में ऐसा नहीं होता है। शायद आपकी गलती से किसी और की जान चली जाए, आप बच भी जाओ अगर तो किसी और की जान जा सकती है और उसकी जान भी उतनी वैल्यूएबल है जितनी कि आपकी है। इसीलिए एक ऑफिसर के कंधे पे उसकी पूरी यूनिट या जितने भी मैन उसको कमांड करने के लिए मिले उन सबकी जान की जिम्मेदारी होती है। और इसलिए बहुत ज़रूरी होता है कि युद्ध के समय जब बहुत टेंशन होता है, बहुत केओटिक सिचुएशन होती है, जब किसी को कुछ समझ में नहीं आता है, तो ये अधिकारी ही होता है जिसका काम होता है अपने जवानों को ये बताना कि अब तुम्हें क्या करना है। और ये बताना बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि वो किस तरह से बताया जा रहा है। अगर वो सही तरीके से बताया जा रहा है तो जीत हासिल होगी, गलत तरीके से बताया गया तो हार तो मिलेगी मिलेगी, जान भी जा सकती है। तो अब आप समझ गए कि कम्युनिकेशन स्किल सिर्फ एसएसबी क्लियर करने के लिए या एसएसबी रेकमेंड करने के लिए नहीं है। कम्युनिकेशन स्किल का इंपॉर्टेंस इतना ज्यादा है कि आपके जीवन और मृत्यु के बीच में एक बहुत बड़ा फर्क क्रिएट कर सकता है। तो कम्युनिकेशन स्किल को जब आप अपने अंदर इंप्रूव करने के लिए प्रैक्टिस करो तो ये सोच के मत करना कि मेरे को एसएसबी क्लियर करनी है, एसएसबी में रेकमेंड होना है। ये सोच के करना कि जिस दिन मैं अपने जवानों को कमांड करूँगा उस दिन उनकी जान भी बचा के रखूँगा, अपनी जान भी बचा के रखूँगा और खुद को दिए गए टास्क को 100% एक्यूरेसी के साथ में सक्सेसफुली पूरा करूँगा। इस उद्देश्य के साथ में अपने कम्युनिकेशन स्किल को इंप्रूव करने की कोशिश करना। एसएसबी निकालने का छोटा लक्ष्य मत रखना। जब लक्ष्य बड़ा रखोगे तो अपने आप एसएसबी में रेकमेंड हो जाओगे, पता भी नहीं चलेगा। तो चलिए, ये तो रही बात, ये तो रहा लेक्चर जो मैंने आपको दे दिया, पर उम्मीद है कि मेरी बात आपको समझ में आई होगी कि मैं कहना क्या चाहता था। अब बात करते हैं कि एसएसबी के अंदर कहां-कहां पे आपको कम्युनिकेशन स्किल का महत्व आता है या कहां-कहां पे आपको कम्युनिकेशन स्किल से वास्ता पड़ता है, कहां-कहां पे आपको अपनी कम्युनिकेशन स्किल को शोकेस करना पड़ता है। बहुत देर से आप मेरे पीछे चार फोटोग्राफ्स देख रहे हो, यही चार फोटोग्राफ्स हैं जहाँ पे आपको अपनी कम्युनिकेशन स्किल को प्राइमरीली शोकेस करना पड़ता है। एक बार चारों फोटोग्राफ को देख लेते हैं और समझ लेते हैं चारों फोटोग्राफ्स के अंदर एसएसबी एस्पायरेंट्स क्या कर रहे हैं। तो पहला फोटोग्राफ जो आपको दिखाई दे रहा है उसमें ये सारे एस्पायरेंट्स बैठे हुए हैं और ग्रुप डिस्कशन कर रहे हैं। यहाँ पे दूसरा फोटोग्राफ जो आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे एक ग्रुप प्लानिंग एक्सरसाइज वाला सीन है जहाँ पे असेसिंग ऑफिसर ने स्टूडेंट्स को या एस्पायरेंट्स को कोई सिचुएशन देके रखी हुई है और अब इन स्टूडेंट्स के सामने चैलेंज है कि उस टफ सिचुएशन से अपने ग्रुप को कैसे निकाल के लेके आना है। तीसरा यहाँ पे आपको फोटोग्राफ दिखाई दे रहा है जिसमें एक इंडिविजुअल एस्पायरेंट बैठा हुआ है, सामने एक इंटरव्यूइंग ऑफिसर है और वो इंटरव्यूइंग ऑफिसर उनसे वन ऑन वन बात करते हुए उनका पर्सनल इंटरव्यू, जिसको आप लोग पीआई बोलते हो, वो ले रहे हैं। और यहाँ पे अगेन आपको एक ग्रुप डिस्कशन की सिचुएशन या सीन दिखाई दे रहा है जहाँ पे किसी टॉपिक के ऊपर कुछ स्टूडेंट्स डिस्कशन कर रहे हैं और एक ऑफिसर उनको असेस कर रहे हैं। प्राइमरीली ये वो चार जगह होती है जहाँ पे आपके कम्युनिकेशन स्किल को शोकेस करने का आपको मैक्सिमम स्कोप होता है। मैं ये नहीं कहूँगा कि बाकी जगह आपके कम्युनिकेशन का इंपॉर्टेंस नहीं होता है, कम्युनिकेशन का इंपॉर्टेंस तो कदम कदम पे। जैसे ही आप एक बात मान लो कि जैसे ही आप एसएसबी के गेट में अंदर होते हो, जो भी बोर्ड आपका है, जहाँ पे भी आपका एसएसबी आया है, जैसे ही आप गेट से अंदर घुसते हो ना, आपका असेसमेंट वहीं से शुरू है। घुसते से ही आपको नहीं पता, पता नहीं कौन सी नजर आपको कहाँ से देख रही है, बट आपका असेसमेंट शुरू हो जाता है। तो आप ये मानो कि आप अपने अंदर ऐसी हैबिट्स इनकलकेट करो। मैं ये नहीं कहूँगा आपको कि देखो जब एसएसबी के अंदर चले जाओ तो बहुत अच्छे से रहना, बहुत डिसिप्लिन में रहना, ऐसा मत करना वैसा मत करना, नहीं। I will never ask you to fake yourself. मैं ये चाहूँगा कि अपने अंदर ऐसी हैबिट्स डेवलप करो, ऐसी आदतें डेवलप करो कि वो जो जिसको हम डिसिप्लिन बोलते हैं ना, वो आपके स्वभाव का हिस्सा बन जाए और तब आपको कुछ करना नहीं पड़ेगा, क्योंकि जो कुछ भी आप करोगे वो सही ही होगा। अगर आप डिसिप्लिन को अपने स्वभाव का हिस्सा बना लेते हो, उसको फेक नहीं करना, अपने को किसी को शो नहीं करना है कि मैं डिसिप्लिन्ड हूँ। आप डिसिप्लिन्ड रहोगे तो इसमें आपका फायदा होगा। आप अगर झूठा डिसिप्लिन शो करके एसएसबी रेकमेंड भी हो गए, पहली बात तो हो नहीं सकते, बट अगर झूठा डिसिप्लिन शो करके आप एसएसबी रेकमेंड हो भी गए तो भी जब जो आर्म्ड फोर्सेस के अंदर केओटिक सिचुएशन आएगी, जब वॉर के सिनेरियो होगा, तो आप एक्चुअली डिसिप्लिन तो थे नहीं, अब फेक करके आप चले तो गए वहाँ तक, पर आप वहाँ पे सक्सेसफुल नहीं हो पाओगे जिस दिन डिसिप्लिन की रिक्वायरमेंट होगी आपको। इसीलिए एसएसबी क्लियर करने को लक्ष्य मत मानो। आर्म्ड फोर्सेस में क्या-क्या जरूरत पड़ेगी उन क्वालिटीज को अपने अंदर डेवलप करो, डिसिप्लिन। तो जब आप डिसिप्लिन को अपने अंदर इनकलकेट करोगे तो बाकी चीजें अपने आप अपनी जगह पे सही तरीके से आती जाएगी। डिसिप्लिन बहुत बेसिक क्वालिटी है, अगर ये सही हो जाता है ना तो बाकी बहुत सारी चीजें सही हो जाती है। तो ये चौथा सीन है जहाँ पे कुछ ग्रुप डिस्कशन चल रहा है, ऑफिसर एसेस कर रहे हैं।
तो मैं ये कह रहा था आपको कि कम्युनिकेशन का इंपॉर्टेंस इन चार जगहों पे है ही, लेकिन उसके अलावा भी जहां अब जैसे आप सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट में बैठे हो या आप पीपीटी है, पिक्चर परसेप्शन टेस्ट है आपका, आप स्टोरी लिख रहे हो, तो भाई जो आप स्टोरी लिख रहे हो उसमें किस तरह के सेंटेंसेस को फ्रेम कर रहे हो, किस तरह की वोकैबुलरी यूज कर रहे हो, ये भी फर्क पड़ता है, इस बात से भी फर्क पड़ता है। यहाँ पे भी कम ही सही, यहाँ पे आपकी साइक को ज्यादा टेस्ट कर रहे हैं, लेकिन थोड़ा बहुत कम्युनिकेशन भी तो आपका दिखाई दे रहा है। कम्युनिकेशन सिर्फ ऐसा तो नहीं होता ना कि जो बोल रहे हो वो कम्युनिकेशन है, किसी को लिख के भी तो दे रहे हो जो आप, वो भी कम्युनिकेशन है ना। तो वहां पे भी आपका जो लिखने का तरीका है, भाई सेंटेंस आप सही तरीके से फ्रेम कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, कहीं ऐसा तो नहीं कि आपकी स्टोरी वगैरह तो ठीक थी लेकिन ग्रामेटिकल एरर बहुत थे या वोकैबुलरी आपकी बहुत ही कमजोर थी, तो वहां पे भी इस चीज का ध्यान रखना चाहिए हमको कि कम्युनिकेशन का यहाँ पे भी एस्पेक्ट देखा जाता है। और बाकी जो चार जगह मैंने आपको बताई एसएसबी के अंदर, यहाँ पे तो कम्युनिकेशन का बड़ा इंपॉर्टेंस होता है। और पर्टिकुलरली जो मुझे लगता है वो है पर्सनल इंटरव्यू, क्योंकि ग्रुप डिस्कशन भी अगर कहीं हो रहा है या ग्रुप प्लानिंग एक्सरसाइजेज हो रही है तो आप अकेले नहीं हो वहां पे बोलने वाले, वहां पे आपके साथ बहुत सारे लोग हैं। कभी पर्सन ए बोल रहा है, कभी पर्सन बी बोल रहा है। बाय that time आपको वक्त मिल जाता है सोचने का, अपने दिमाग में सेंटेंस फ्रेम करने का इंग्लिश लैंग्वेज में, और फिर सही मौका देखकर आप अपनी बात बोल लेते हो जो आपने सोची हुई होती है, जिसको सोचने का और सेंटेंस फ्रेम करने का आपको बहुत सारा वक्त मिला हुआ होता है। लेकिन ये इंटरव्यू जो होता है ना, इस इंटरव्यू के अंदर इंटरव्यूइंग ऑफिसर ने आपसे क्वेश्चन पूछा और इमीडिएटली आपको आंसर देना पड़ेगा। तो यहाँ पे कम्युनिकेशन स्किल का मुझे ऐसा लगता है व्यक्तिगत तौर पे कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस होता है। अगर आपकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी नहीं है तो सब कुछ यहाँ पता चल जाएगा, और अगर आपकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी है तो इनसे छुपा हुआ नहीं रह पाएगा। तो इसीलिए कम्युनिकेशन स्किल को इस पॉइंट के लिए, इस पॉइंट को ध्यान में रखते हुए तैयार करें, क्योंकि यहाँ पे आप अकेले बैठे होंगे, यहाँ पे आपके कोई दो तीन साथी नहीं बैठे होंगे कि एक सवाल का जवाब उसने दे दिया, दूसरे का उसने दे दिया, तीसरे का आपको सोचने का मौका नहीं मिलेगा। आप ही हो और इंटरव्यूइंग ऑफिसर ही हैं। तो ये चार एस्पेक्ट ऐसे हैं जहां पे आपको कम्युनिकेशन स्किल का बड़ा इंपॉर्टेंस होता है। यहाँ पे आप अपने थॉट्स को, अपने आइडियाज को या अपने व्यूज को इंटरव्यूइंग ऑफिसर को अच्छे से समझाओ, ये जरूरी है। और इंटरव्यूइंग ऑफिसर कई अच्छे कैंडिडेट्स जो बहुत अच्छे होते हैं, जिनका कम्युनिकेशन बहुत अच्छा होता है या रीजनेबली अच्छा होता है, उनको थोड़ा टफ सिचुएशंस में डालते हैं, थोड़ा अनकंफर्टेबल सिचुएशंस में डालते हैं और उनके रिस्पॉन्स को चेक करते हैं। और यहाँ पे भी आपका कम्युनिकेशन ही है जो कि आपको उस टफ सिचुएशन को इजी बनाने में मदद करता है या अनकंफर्टेबल सिचुएशन को भी बियर करने में मदद करता है। इन जगहों पे ये प्रॉब्लम होती है क्योंकि एक ग्रुप होता है और यहाँ पे आसानी इस बात की होती है कि आपको सेंटेंस फ्रेम करने के लिए तो बहुत टाइम मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम ये होती है कि आपको अपना पॉइंट भी दमदारी से रखना पड़ता है।
अगर आप अपने पॉइंट को दमदारी से रखोगे तो ग्रुप में आपकी वैल्यू होगी, ग्रुप में आप शाइन करते हुए नजर आओगे। हर कैंडिडेट ये चाहता है ग्रुप डिस्कशन के अंदर या ग्रुप प्लानिंग एक्सरसाइजेस के अंदर कि वो शाइन करे, वो असेसिंग असेसमेंट करने वाले ऑफिसर की नज़र में आए। तो यहाँ पे अगर आपका कम्युनिकेशन अच्छा है, आपका सेंटेंस फ्रेमिंग अच्छा है, आपका वॉइस मॉड्यूलेशन अच्छा है, तो जब आप बोलना शुरू करोगे तो चाहे कोई आपको सुनना चाहे या ना चाहे, वो सुनता रहेगा आपको। तो अपनी आवाज़ को ऐसा बुलंद करो, अपने सेंटेंस फ्रेमिंग को ऐसा दुरुस्त करो, अपनी वोकैबुलरी को इतना अच्छा मजबूत करो कि जब आप बोलो तो सब सुने, भले ही वो आपकी बात से एग्री करें या ना करें, लेकिन जब आप बोलो तो वो सुने। यही आपका कम्युनिकेशन स्किल होगा। और हाँ, आपको अपनी बात को अच्छे से जब रखोगे तो उनको समझ में भी आएगी, और अगर आपने रीजनेबल पॉइंट बोला होगा तो डेफिनेटली आपकी बात को ग्रुप में माना जाएगा, एग्री किया जाएगा, और ये बात असेसमेंट करने वाले ऑफिसर से छुपी हुई नहीं रहेगी, और डेफिनेटली वो आपको थम्स अप देंगे अपनी तरफ से। आज के लेक्चर में इतना ही मैं डिस्कस करूंगा, क्योंकि अब आने वाले लेक्चर्स में मैं आपको ये बताऊंगा कि ये कम्युनिकेशन स्किल आप इंप्रूव कैसे करोगे, डेवलप कैसे करोगे। पर क्योंकि मेरे आने वाले लेक्चर के और आज के लेक्चर के बीच में एक लंबा गैप रहेगा और ये बहुत सारे दिन बहुत वैल्यूएबल रहेंगे आपके लिए, इसीलिए उनके बारे में डिटेल में तो मैं तब बताऊंगा जब उन वीडियोस को मैं बनाऊंगा आपके लिए, लेकिन अभी ओवरव्यू मैं आपको दे देता हूं कि आप क्या-क्या करो जिससे आपका कम्युनिकेशन स्किल इंप्रूव होगा। तो मैं यहाँ पे लिख के आपको बताता हूं कि आपको क्या-क्या करना है जिससे कि आपका कम्युनिकेशन स्किल इंप्रूव होना अभी से शुरू हो जाएगा। सबसे पहले, सबसे पहला पॉइंट है जो आप ध्यान दोगे वो है रीड बुक्स, किताबें पढ़ो। और ये बात आपने मेरे मुंह से न जाने कितनी बार सुनी होगी, दानिश सर ने भी इस बात को कई बार बताया है, शायद प्रथमेश सर ने भी इस बात को बताया होगा, और मैं एक बार फिर इस बात को बता रहा हूं, और शायद इन सेशंस में या आने वाले सेशंस में मैं वापस इस बात को बोलूं, तब तक बोलता रहूंगा जब तक आप करोगे नहीं इसको। रीड बुक्स, किताबें पढ़ो। मैं एनसीईआरटी बुक्स की बात नहीं कर रहा, वो तो आप रीड कर ही रहे हो अपने कॉन्सेप्ट्स और अपने फैक्ट्स को डेवलप करने के लिए, लेकिन मैं आपको यहाँ पे कुछ ऐसी किताबें पढ़ने के लिए रिकमेंडेशन दे रहा हूँ जो किसी की बायोग्राफी हो, जो किसी कोई अच्छी सी कहानी हो, जो कोई ड्रामा हो, कोई नॉवेल हो, कोई ऐसी किताब जो किसी अच्छे ऑथर ने लिखी है। और मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप इंग्लिश लैंग्वेज की ही कोई किताब पढ़ो।
कोई ऐसी किताब जिसमें भारत की वीर योद्धाओं का बखान किया गया हो, भारत के ब्रेव वॉरियर्स की स्टोरी हो, कोई ऐसी किताब पढ़ लो। कोई ऐसी किताब पढ़ लो जिसमें इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के वेपन्स के बारे में कुछ लिखा हुआ हो। कोई ऐसी किताब पढ़ लो जो किसी वेटरन आर्मी ऑफिसर की बायोग्राफी हो, या कोई ऐसी किताब पढ़ लो जो 1971 के वॉर के ऊपर बेस्ड है, या अगर आपका कोई और एरिया ऑफ इंटरेस्ट है तो आप उससे रिलेटेड किताब भी पढ़ सकते हो, लेकिन वो अच्छे ऑथर की होनी चाहिए। भले ही थोड़ी सी महँगी आएगी, लेकिन ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट है। जब आप किताब पढ़ते हो ना, तो किताब आपको खुद को पढ़ना सिखाती है। किताब पढ़ने से क्या-क्या आपका फ़ायदा होगा? सबसे पहला फ़ायदा किताब पढ़ने से होता है आपका नॉलेज बढ़ता है, क्योंकि किताब लिखने वाले जनरली बहुत ज्ञानी लोग होते हैं और अपनी लाइफ के एक्सपीरियंसेस के बेसिस पे वो किसी किताब को लिखते हैं। तो उनके लाइफ में जो एक्सपीरियंसेस उन्होंने लिए थे, जो नॉलेज उन्होंने गेन किया था, वो नॉलेज आपके सामने परोस रहे हैं। तो बिना उनकी जगह पर जाए, बिना उतने साल दिए, आप उनसे वो ज्ञान ग्रहण कर सकते हो। तो पहली चीज़ तो ये होती है कि किताबें पढ़ने से आपका ज्ञान बढ़ता है। और दोस्तों, जब आपका ज्ञान बढ़ता है ना, तो किसी ग्रुप के अंदर आप यूनिक हो जाते हो, आप आउटस्टैंडिंग हो जाते हो। अब आप मान लीजिए आपको नॉलेज बहुत है, आप ग्रुप डिस्कशन में गए, ग्रुप प्लानिंग एक्सरसाइज में गए, क्या होगा? किसी भी मुद्दे के ऊपर आपकी सोचने की जो क्षमता होगी, आपकी पॉइंट्स डेवलप करने की जो क्षमता होगी, वो किसी दूसरे से बहुत ज्यादा होगी। आप बहुत रीजनेबल पॉइंट दोगे और बहुत कॉन्फिडेंटली उसको बोलोगे, क्योंकि नॉलेज से कॉन्फिडेंस भी आता है। अगर मुझे किसी बात का नॉलेज है तो ही तो मैं कॉन्फिडेंटली उस बात को आपको बता पाऊँगा, नॉलेज नहीं है तो घबराता ही रहूँगा। तो किताब पढ़ोगे तो ज्ञान मिलेगा सबसे पहला, और ज्ञान मिलेगा तो अच्छे पॉइंट्स दे पाओगे ग्रुप डिस्कशन के अंदर, इंटरव्यू के अंदर पूछे गए सवालों के जवाब अच्छे से दे पाओगे, और आत्मविश्वास भी आपके अंदर रहेगा, कॉन्फिडेंस भी आपके अंदर रहेगा। दूसरा, किताबें जब आप पढ़ते हो तो किताबों में लिखे हुए सेंटेंसेस, क्योंकि मैंने आपको इंग्लिश की किताबें पढ़, इंग्लिश लैंग्वेज वाली किताबें पढ़ने के लिए रेकमेंड किया है, तो धीरे-धीरे अगर आपकी अंग्रेजी कमजोर है, आप ग्रामेटिकली वीक हैं, तो आपकी ग्रामर इंप्रूव हो जाएगा, आपका सेंटेंस फ्रेमिंग इंप्रूव होने लग जाएगा। और तीसरा, इस तरह की किताबों में कई ऐसे शब्द आपको मिलेंगे, कई ऐसे वर्ड्स आपको मिलेंगे जिनके मीनिंग आपको नहीं पता होंगे, पर आपको डिक्शनरी देखनी पड़ेगी मीनिंग पता करने के लिए। तो इससे क्या होगा, आपकी वोकैबुलरी इंप्रूव होगी। तो एक किताब ने आपको क्या-क्या दिया? एक किताब ने आपको ज्ञान दिया, एक किताब ने आपकी ग्रामर को इंप्रूव किया, और उसी किताब ने आपकी वोकैबुलरी को भी इंप्रूव किया, जो कि आपको रिटन एग्जामिनेशन में भी काम आएगा।
और जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब आप किताब पढ़ते हो तो किताब आपको खुद को पढ़ना सिखाती है। इसीलिए जब आप किताब पढ़ोगे तो ये तीन एस्पेक्ट तो आपके डेवलप होंगे और एक एक्स फैक्टर आपके अंदर डेवलप होगा। इतना सारा कुछ आपको मिलेगा। अगर किताब हज़ार पंद्रह सौ की भी है तो ये बहुत अच्छा इन्वेस्टमेंट होगा। इन्वेस्टमेंट फॉर लाइफ है किताबें पढ़ना। प्लीज आप किताबें पढ़िए, कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छा इंप्रूव होगा आपका। दूसरा, प्रैक्टिस स्पीकिंग। ज्यादा से ज्यादा बोलने की कोशिश करो। जब तक आप बोलोगे नहीं तब तक आप दुरुस्त नहीं हो पाओगे। और बोलो कैसे? अगर आपके पास कोई ऐसा ग्रुप है स्टूडेंट्स का जो सभी लोग मिलके एनडीए की तैयारी कर रहे हैं, साथ में मिलके प्रैक्टिस करो। अगर आप किसी इंग्लिश स्पोकन क्लासेस ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ जाके प्रैक्टिस करो। अगर ऐसा दोनों ही काम आप नहीं कर सकते हो तो अपने मोबाइल फ़ोन में किसी टॉपिक को रीड करो और रिकॉर्ड करो और बार-बार उस चीज़ को करो। बिना देखे रीड करो या किसी भी मुद्दे के ऊपर कुछ लिखो और उस लिखे हुए को बिना देखे बोलते हुए रिकॉर्ड करो। जैसे आप ऐसा रिकॉर्डिंग कर सकते हो कि मान लो आपने इमेजिन किया कि इंटरव्यूइंग ऑफिसर ने आपसे सवाल पूछा, tell me something about yourself. आपने अब आपने इस सवाल को इमेजिन करके आंसर देना शुरू किया कि my name is Muktak Singh Rathore, I am a native of Indore and so on, अपने बारे में। इस तरह से पूरी रिकॉर्डिंग करो अपने मोबाइल में, उसको सुनो और उसको सुनने के बाद में आपको खुद समझ में आएगा कि आपने कहाँ कहाँ गलती करी, कहाँ अच्छा नहीं लग रहा है। और फिर जैसे ही अच्छा नहीं लग रहा है या फिर कोई ऐसा इंडिविजुअल हो जो आपको इम्प्रूव कर सकता हो, बता सकता हो कि तुमने ये चीज़ गलत बोली है यहाँ पे, उनसे पूछो कि मैंने ये चीज़ कहाँ गलत बोली है, क्या ये मुझे इम्प्रूव करना चाहिए। कहीं ना कहीं कोई ना कोई मिल जाएगा आपको ऐसा। आपके स्कूल में कोई इंग्लिश टीचर को ही बता दो जाके, तो आपको बताएँगे, करेक्ट करेंगे कि यहाँ पे आपने इस सेंटेंस को गलत तरीके से बोला। जो सही वो करें, जो करेक्शन वो करें, उस करेक्शन को यूज करके दोबारा उसको रिकॉर्ड करो। और इस तरह कई क्वेश्चंस इमेजिन करो इंटरव्यूइंग ऑफिसर की तरफ से और क्या आप उनका आंसर दोगे, उस आंसर्स को देते हुए रिकॉर्ड करते जाओ अपने मोबाइल फोन में, अपनी रिकॉर्डिंग को सुनो और ऐसा बार-बार करो जिससे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी ज्यादा से ज्यादा बोलने की। तो इस तरह से ये दो चीजें भी आप फॉलो करते हुए आने वाले दिनों में प्रैक्टिस करोगे तो आपकी कम्युनिकेशन स्किल के इंप्रूवमेंट की शुरुआत हो चुकी होगी। अगर आपकी कम्युनिकेशन स्किल बहुत खराब है तो भी आप ये चीज़ करो, अगर अच्छी है तो भी ये चीज़ करो, फायदा ही होगा। आप जिस भी पोजीशन पे हो, हो सकता है आप यहाँ पे हो कम्युनिकेशन स्किल्स में तो यहाँ पहुँच जाओगे, और अगर यहाँ हो तो यहाँ पहुँच जाओगे। और यही चाहिए होता है एसएसबी के अंदर, working knowledge of communication skill, working knowledge of English. तो आज के लेक्चर में इतनी ही चीजें मैं आपको बताऊँगा। उम्मीद है कि आपको ये सारी बातें अच्छे से समझ में आई होंगी और आप इनके ऊपर ना सिर्फ समझोगे बल्कि अमल भी करोगे और जल्दी अपने कम्युनिकेशन स्किल को इंप्रूव करना शुरू करोगे। Thank you very much. जय हिंद।